Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Jiske Picche Aap Bhaag Rahe हो वो आपके पीछे अब आएगा। जिस भी इंसान के पीछे हम भागते हैं तो उसका रीज़न बस ये एक रहता है, आप जैसा चाह रहे हो कि वो इंसान आपको वैसा ट्रीट करे वैसा वो आपको ट्रीट नहीं कर रहा है। इनफैक्ट आप अपनी तरफ से पूरा हंड्रेड परसेंट दे रहे हो पर आपको बदले में वो हंड्रेड परसेंट ज़रा भी नहीं मिल रहा है। तो इस केस में क्या होता है ना कि हम उस इंसान के पीछे भागना शुरू कर देते हैं और हम ये सोचते हैं कि जब हम उसके पीछे भागेंगे तब जिन चीज़ों को हम ढूंढ रहे हैं वो चीज़ हमें बड़े आसानी से मिल जाएगी। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कोई इंसान अगर आपको रिप्लाई नहीं कर रहा है तो आप खुद सामने से उसे बार-बार कॉल करते हो और मैसेज करते हो और वहाँ से आपको बदले में क्या मिलता है, बस एक टेक्स्ट का कोई मैसेज या फिर आपका कॉल इग्नोर किया जाता है या फिर आपसे ठीक से फ़ोन उठाकर बात नहीं की जाती है और झट से फ़ोन काट दिया जाता है। ये कुछ ऐसे एग्जाम्पल है जो हम फील करते हैं और हमें अच्छा नहीं लगता है। या इसके अलावा हम अपने मन में ये फीलिंग लाते हैं कि अगर हम इस इंसान से बात नहीं करेंगे तो हो सकता है कि हमारा कन्वर्सेशन यहीं पे स्टॉप हो जाए, ये आगे हमसे बात तो करेगा नहीं, हमारा कांटेक्ट यहीं पे शायद ख़त्म हो जाए, फिर आगे कोई चांस नहीं। हम ये समझते हैं कि वो सामने वाले इंसान में सब कुछ है जो हम में नहीं है, वो इंसान में सब कुछ है, वो सारी क्वालिटीज़ है, वो पूरा परफेक्ट है और हम परफेक्ट नहीं। वो इंसान में ऐसी खूबियाँ हैं जो इंसान सबको चाहिए पर हम वो नहीं हैं जो किसी को भी चाहिए। इस तरह की कुछ बातें रहती है जो हम अपने अंदर, दिल के अंदर बहुत गहरे फील करते हैं। इस वजह से हम बार-बार उस इंसान को चेस करते हैं। हम ये सोचते हैं कि ये इंसान हमसे दूर ना हो जाए और अगर ये दूर हो गया तो ये दोबारा हमारी लाइफ में कभी नहीं आएगा। इस वजह से हम उसके पीछे बहुत ज़्यादा भागने लग जाते हैं। अगर ऐसा आपका केस है ना और आप भी किसी इंसान के पीछे भागे जा रहे हो और आप अपने मन में ये सोचते हो कि मैं शायद इतना परफेक्ट नहीं हूँ, मेरे अंदर वो क्वालिटीज़ नहीं है, मेरे अंदर वो बात नहीं है, मेरे अंदर वो खूबी नहीं है जिसे कोई मुझे चेज़ करे। और जब ये चीज़ें हम अपने अंदर फील करते हैं ना तो हम एक शॉर्टकट ढूंढ लेते हैं कि हम उस इंसान को चेज़ करने लग जाते हैं। अगर आप अपने मन के अंदर इन सारी चीज़ों को फील करते हो ना तभी आप किसी इंसान को चेज़ करते हो। तो अब आपको क्या करना है ना, सबसे पहले आपको ये सोचना है कि अगर मैं इस इंसान के पीछे नहीं भागूंगा या इसे बार-बार कॉल नहीं करूंगा या बार-बार इसे नहीं मनाऊंगा या बार-बार इसे ऑनलाइन जाके स्टॉक नहीं करूंगा तो क्या बिगड़ जाएगा, तो क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा ना कि ये मुझसे बात करना बंद कर देगा। इस तरह के कुछ डर और डाउट हमारे मन में ना बहुत गहरे बैठे रहते हैं, जिस कारण ना हम फील करते हैं कि ये चीज़ें हमसे दूर ना हो जाए। हो सकता है कि वो इंसान बदल जाए पर ये जो डर है आपके अंदर, आपके प्रति जो भावना है ना वो कभी नहीं बदलेगी। हो सकता है वो इंसान बदल जाए, वो भावना हर एक इंसान के सामने वैसे ही बार-बार आते रहेगी। तो अब आपको क्या करना है ना कि सबसे पहले आपको अपने आप से ये प्रॉमिस करना है कि मैं पूरी तरह होल एंड कंप्लीट हूँ, मुझे किसी से भी अपने आप को कंपेयर नहीं करना है, मुझे किसी के पीछे भी भागने की ज़रूरत नहीं है। अगर मैं किसी के पीछे भाग रही हूँ तो मैं क्या फील कर रही हूँ कि ये परफेक्ट है, मैं परफेक्ट नहीं हूँ। जैसे ही अगर ये बात आपके मन में आ जाती है ना, जैसे ही ये आवाज़ आपके अंदर से दिल से निकलती है ना, तो आपको यहाँ से एक काम करना है कि आपको उसी वक्त उस इंसान से पीछे हट जाना। पीछे हटने का मतलब ये नहीं है कि उसे ब्लॉक कर देना, उसके मैसेज का रिप्लाई नहीं करना, उससे ठीक से बात नहीं करना या उसे इग्नोर कर देना। आपको क्या करना है ना कि आपको ज़बरदस्ती उसके साथ बात करने की कोशिश करने को बंद करना है, क्योंकि जब जब आप ये सारी चीज़ें करते हो ना, तब तब आप अपने मन के अंदर एक बुरी फीलिंग को जगाते हो और वो बुरी फीलिंग में आप ये फील करते हो कि मैं होल एंड कंप्लीट नहीं हूँ। यहाँ आप किस फीलिंग से अलाइन हो पता है कि आप परफेक्ट नहीं हो, आपके अंदर वो बात नहीं है, आपके अंदर वो खूबी नहीं है, आपके अंदर वो क्वालिटीज़ नहीं, आपके अंदर वो लव नहीं है जो हर किसी को चाहिए। जब हम अपने अंदर की शक्ति का इस्तेमाल गलत तरीके से करते हैं ना, अपने अगेंस्ट में करते हैं ना, तो हम इन सारी चीज़ों को फील करते हैं। और जब हम अपने आप से प्रॉमिस कर लेते हैं कि नहीं, जब हम ऐसा फील कर रहे हैं तो अब हमें पीछे हटना है, तो इससे अब अगले पल क्या होता है ना कि जब आप किसी इंसान के पीछे नहीं भागोगे और आप उससे जब दूर हट जाते हो ना, तब अब उस इंसान को ये फील होता है कि ये इंसान मुझसे दूर हट रहा है, ये मुझसे बात नहीं कर रहा है, ये पहले की तरह मेरे पीछे आ नहीं रहा। और जब आप उसे वहाँ नहीं मिलते हो ना, तो क्या होता है ना कि वो इंसान आपके पीछे फिर आना शुरू करता है, आपके पीछे फिर भागना शुरू करता है। क्योंकि जब कोई भी इंसान हमारे पीछे आता है या हमसे बात करने के लिए आता है ना, तो हमें एक स्पेस को देना चाहिए। क्योंकि ना आप कभी भी किसी के पीछे ज़बरदस्ती जाके उसे ये फील नहीं करा सकते हो कि मैं स्पेशल हूँ, मैं तुम्हारे लिए परफेक्ट हूँ, मेरे अंदर ये बात है। उसे आपको ये खुद समझने देने की ज़रूरत है। आपकी पहली जिम्मेदारी है कि आपको खुद से प्यार करना है। जब हम खुद से प्यार करना शुरू कर देते हैं ना, अपनी परवाह करना शुरू कर देते हैं, अपनी फीलिंग्स की परवाह करना शुरू कर देते हैं, अपने आप को हर्ट नहीं होने देते हैं, अपनी वैल्यू करने लग जाते हैं, अपनी पावर को पहचान लेते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि हम समझ लेते हैं कि हम कितने ज़्यादा स्पेशल हैं। जब आप अपने आप के साथ बहुत ज़्यादा खुश रहोगे तो क्या होगा कि फिर वो पर्सन ना हमारे पीछे आने लग जाएगा। सो गाइज, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.